आप सबको पता है ये आप अमिद सर का थर्ड वीडियो देख रहे हैं पहले दो वीडियो में उन्होंने हमें ब्रेस्ट कैंसर का सेल्फ ब्रेस्ट एग्जामिनेशन वर्मिंग साइन्स क्या होती है सेकेंड वीडियो में डाइग्नोसिस, सोनो मैमो, डिजिटल मैमोग्राफी बंदब एक्सरे, पेट स्कैन, ओपरेशन किस प्रकार से होता है आपरेशन में पूरा ब्रेस निकालना, आदा ब्रेस निकालना, कीमोतेरेपी, यह सारे चीज़ पे एकदम बेजिक आंसर्स ही है डिटेल में आंसर्स हम जानना भी नहीं चाहतें क्योंकि डिटेल आंसर्स, पेशन्ट टु पेशन्ट वेरी होने वाले है बिल्कुल and simultaneously हमने Amit जी को और एक बार बुला लिया है वापिस क्योंकि breast cancer को लेके मेरे मन में और questions थे जो मुझे लगते हैं आपके मन में भी होगी इसलिए बैतर है कि उनके जैसे एक expert के साथ बात करेंगे तो शायद हमें कुछ ऐसा guidance मिलेगा जो हमें हमारे patient को हमारे case में और हमारे relatives की मदद करने में काम में आएगा हमारे सारे viewers की तरफ से one more time, thank you so much for coming, taking out time and really for explaining breast cancer in a very simple way in the last two videos आपने हमारे को last video में एक बात बताई थी कि breast cancer का treatment complete करना बहुत important है फिर भले surgery पहले हो, chemotherapy बात में हो, पहले chemotherapy हो तीम बार, फिर surgery, फिर वापिस chemotherapy, शायद radiation therapy, ये सब complete करना ज़रूरी है मेरा question ये है आपसे काफी बार हमें patients पूछते है कि sir breast cancer आपने जो बताया मैंने किया, आपने बताया पहले operation करो मैंने operation किया आपने बोला 6 बार chemotherapy लो मैंने वो भी किया, मैंने कुछ आवाज नहीं किया अब मैं आपके पास मैं follow-up के लिए आया हूँ और बहुत सारे breast cancer के patients को हम 5 साल की tablet, 2 साल की tablet letrozole या amastrozole commonly जो हम देते हैं मैं दो चीज जानना चाहता हूँ ये हम क्यों देते हैं और इसका breast cancer को और कमती करने में कितना रोले so ये एक ही breast cancer एक ही cancer है जिसमें treatment खतम होने के बाद बिमारी वापिस नहीं आने के लिए tablets हम देते है so ये tablets क्यों देते हैं कि इस patient में देते हैं ये जो breast cancer होता है वो जो tumor मेटलता है उस tumor के ऊपर test होते हैं हर्मोन के receptor test बिल्कुल estrogen progesterone ये जैके main hormones है बिल्कुल estrogen progesterone में नहीं मेरा main testosterone है पर मैं जो hormones में ज्यादा डिल करता हूँ वो estrogen progesterone estrogen receptor progesterone एक और है जिसको her two new receptor बोलता है आचा और last है KI 67 levels आप लोगों के लिए आप important चीज़ है कि forget the receptors हम जो बता रहे हैं कि किस में लेना है क्या में लेना है वो important है बिल्कुल जो patient के receptors present है एस्पेशली पहले दो ER और PR estrogen और progesterone बिल्कुल जिन्सके tumor में ये receptors present है उनके लिए ये tablet बनी हुई है जो वो receptors के against स्थाम करती है और cancer को आपिस होने के लिए prevent करती है आचा fantastic तो premenopausal यानि menopausal के पहले बिल्कुल जिनके कतम नहीं हुए उनके लिए tamoxyban करते बोलिए जो 20 mg के होती है आचा वो मैं अभी मेरे प्रांटिसमें 10 years के लिए आपके डॉक्टर आपको आपके लेने को अगर रिसेप्टर में आया कि भाई बायोप्सी में कि रिसेप्टर नहीं है तो डॉक्टर आपको टैबले लेने की ना बोलते है और जैसे इंसान में होता है ना कि अच्छा इंसान है बुरा इंसान है देख के तो सभी अच्छे लगते हैं इंसान कार्ण ज़ता दॉक्तर ना यह बुरा है यह आंगर अच्छा है उस्त्रेसमे आए तो कैसे रियाट करें सेम बें ब्रेस्ट कैंसरे अगर यह रिसेप्टर सप्रेजन है ER और पी आ तो इत रिस्पॉंझ टोई तो टीप्नेट आच्छा वाव सर्जरी कीमोथेरपी प्रूरा क्यों रहें यह बिया स्ट्रॉंग पॉजिटिव अंड़ेट पॉजिटिव अगर स्टेज फॉर में त्यूमर आया और यह पीर पॉजिटिव उसमें भी पेशेंट को फेर दो साल दे सकते हैं वाव यह थे तैबलेट और बहुत अब पॉजिटिव अगर पॉजिटिव होता है तो उसके लिए एक इंजेक्शन होता है अच्छा वह हम नॉन मेटास्टिक यानि जो प्रिमारी दूसरी जगह नहीं गया है उनके लिए हम आपरेशन के बाद कीमों के साथ अच्छा हम अठरा इंजेक्शन देते हैं ओ सब चीजे अभी बहुत लोर कॉस्ट में आ गया है वाओ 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 अगर पॉजिटिव रहा है और यह वाला इंजेक्शन ले लेता है ना तो सर्वार्वल बेनेफिट मोर दें 30 परसंट हो जाता है वाओ एक इंजेक्शन मतलब यह अट्टरा इंजेक्शन का कोर्स करने तो चाहुता जो है लास्ट वाला की आई 67 यह अनको यह बताता है कि यह वाला जो बिमारी है ना इसमें कितना रिस्पॉंस रेट होने का चांस कितना है अग्रेसिव है कि नहीं कीमो तरफी इसको हेल्प करेगा कि थोड़ा बहुत नॉट कंपली पर तोड़ा बहुत बहु आपको लेना है नहीं लेना है तो हमारे लिए बहुत सिंपल है आप ना वह वह वन परसंट में और जिसमें यह हुआ है वन परसंट बहुत इंपॉर्टन यह हमारे लिए सब स्टडी जों आते है ना वह स्टडी में हमारे भी जो स्टडी होते हैं हमारे लिए अरे यह कहना तो वन परसंट की डेटरिमेंटल पेशन के लिए है तो अपन वो 99 को ओवर ट्रीट क्यों करें बहुत आ हैं कि अगर आपका घरवाला है और वह वन परसंट में आये तो क तो आपको 90% बोले क्या था उसका आपको 10% में आगे हैं सो ओवर्ट्रीप्मेंट इस बेटर एस कंबेट तो अंडर्ट्रीप्मेंट होना चाहिए है ऐसे नहीं कि आपका हर्टों रिसर्ट पर नेगेटिव है और आपको 16 इंगेशन दे दिए वो गलत है और और ताबलेट तो उसके लिए है जो टेस्ट उसके बीचे आपने को ज्यादा नहीं जाना है लेकिन बेसिक है कि ER-P-R पॉजिटिव है आप खुश रहो आपको ट्रीप्मेंट मस्त लाग होने वारा है इसके बेसिक के ऊपर आपको और अदिशनल थेरीपी जाने के लिए आपके डॉक्टर्स आपको देने वाले है पुझे और एक क्वेस्टन है दो क्वेस्टन है रादर ये वीडियो में और और एक क्वेस्टन जो मैं पूछ लेता हूँ बहुत सारे पेशेंट के माइंड में ये डाउट रहता है कि सर मुझे तो ब्रेस्ट कैंसर हुआ अब मेरे बच्चे को हो गया हाँ यू नो कि like I have breast cancer तो हम family history पूछ से हो बोलते कि मैं मम्मी को नहीं था मेरी आंटी शायब cancer से मरी थी पर मुझे exact पता नहीं cancer कौन सा था है ना इस चीज़ के लिए हमें पता है कि blood test available है मैं इस चीज़ का एक scientific answer जानना जाता हूँ आपके पर तरफ से भी क्या आप आपकी practice में या क्या आपने मान के चलिए Indian Cancer Society के कोई ऐसे recommendations है जो बताते हैं कि मान के चलिए index patient को एक patient को breast cancer positive आया तो क्या उसकी बेटी उसकी मम्मी उसकी बहन ये सबको भी breast cancer का जो blood test है वो करवाना चाहिए या नहीं सो सेफ आंसर होता है कि तराना है युक्य पहले वाले को हुआ इंको दूसर वाले नहीं हो सकता है दौकर मदर को है तो दौकर को सकता है sister को सकता है अभी मैं जो आंसर दूंगा मेरे practice में मुझे बहुत बैक्लाश दून सकती है मुझे अप्सों ब्यावर्या के कि इस युडियोपाथिक ट्मोलडी किसी को पता ही नहीं चलता है बराबर सेकंड क्या है stress इस नोट लाइस युडिया फोरीफाय वाविं तू चिल्डरन यू रन टेस्ट ऑंधी मदर ब्रेश कैंचर डाइगनॉस हो गया है आपने वो टीशू पे रंग किया पता चला हो कि अधिया तो एक पर्चंटेश होता है कि यह इसकी बहुत स्क्रॉंग हो सकती है अचा डाटर को फूचर में आ सकता है तो डर से पहला चीज एक 80 यह और बढ़ा आपके बच्चों को अलट परो कि यह आं ईसका मतलब यह नियुक्शे का भी आप ब्रेश बचाने की बात करते हैं अगर आपके चिडरन पो ब्रेस्ट कैंसर की पेशिंट की चिडिन को ब्राका और ब्राका टू पॉजिटिव आ गया बिल्कुल तो क्या आप उनका ब्रेस्ट ऐसी निखलवाने दोगी दोनों ब्रेस्ट एक सैट से बोड़े ममी का दो बचना हो आप ब्रेस्ट कंद्रविशन करो बराबर है और दूस होई थी कि किसी दो आक्रिस ने अपने ग्रांड मदर और उसको था तो उसके बाद बहुत रुष्टा यह वालगी सभी ने कराना चाहिए इंटलिजेंट बनो अलड रहो आपने ब्रेस्ट के बारे में तो देख लिया ना आपके ममी से आपको आ सकता है बाकि बहुत सारी कर रहे हो अलकॉल ले रहे हो तो आपके पास में ब्लड टेस्ट अवेलेबल है यह जानने के लिए कि क्या आपके बच्चे को भी यह रिस्क है क्या आपकी सिस्टर को यह रिस्क है जिसको हम कॉमनली BRCA1 और BRCA2 यह टेस्ट के नाम से बताते हैं तो मैं तभी करता हूं और मैं तभी उनको आदा हंटा हूं जो भी रिजल्ट आता है आपको फामिली इस्टी में आ सकता है क्योंकि सबको पता है क्योंकि बाद में रात पर गूगल करेंगे और यह उसने भी मैंस्टर किया था यह मैं भी खरवाले तो हूं यह मैस्टर कितमी से मुझे एक क्वेशिन पूछना है ब्रेस्ट कैंसर में मान के चलिए पेशेंट ने और आज डॉक्टर आपने डिसाइड किया क्या आपका पूरा ब्रेस्ट निकाल देना चाहिए आपको ब्रेस्ट कंसर्वेटिव सवजर भी नहीं करनी चाहिए और मानके चलिए ये patient है जिसको cosmetic appeal जो उनकी lost हो जाती है मानके चलो अपने breast निकाल दिया तो वो side का breast की cosmetic appeal निकल गए गया अब हमें पता है कि बहुत सारे reconstructions available है आप muscles use करके उसको shift कर सकते हो आप implants डाल सकते हो बहुत सारी options available है ये चीज में मेरा question बड़ा simple है जब patients ये आते हैं या patients इसका counseling करते हैं मैंने बहुत सुना है आपके पास से सुना है बाकी के लोगों के पास से सुना है जो breast cancer के specialist है कि काफी बार वो primary surgery में ही reconstruct करके दे देते हैं तो मैं ये जानना चाहता हूँ कि क्या ये बात सच है पहली बात कि primary surgery में reconstruct हो सकता है and second ये जो आप tissue repair करके देते हो जिसको हम plastic surgical या reconstructive पूरा जो और science बोलते हैं उसमें cosmetically कितना अच्छा दिखता है ये सब so ये हर surgeon का अपना अपना नजरीया है हर cancer doctor का अपना नजरीया है मैं मेरे नजरीय के बारे में बात करता हूं मैं primary reconstruction कभी नहीं करता हूं मैं दो साल हूं पहले उनको निकालने को बुलता हूं आपको दो साल में बिमारी नहीं आई बरावा इंपने भी cancer उन्हों क्रीप करते हैं अगर वो cancer बिकर होता है 80% first two years नहीं होता है बिल्कुल बिल्कुल बाकि इक बार two years कॉस्ट किया तो नहीं आता है करेक्ट सो once two years are crossed then you talk with the patient कि अगर उनको reconstruction करना है तो आप reconstruction के लिए तैयार हो जाओ करते हो तो उसमें बहुत सारे options है अच्छा अगर को पीछे का ले सकते हैं तो बहुत सारे options है इंप्लांट डाल सकते हैं जो भी options है आप सिलेक कर सकते हो और वो दभी कर सकते हैं मैं primary reconstruction क्यों प्राइमरी काम क्या है अपना प्राइमरी काम है cancer treatment पहले जिम्दगी दो उसको मस्क कैसे बनाना है बहतर कैसे बनाना है वो बाद में बनाओ यह अगर मैं बोलू कि 1% failure rate है 1% तो आपने तो पेशेंट का अट्जुवन treatment radiation सबकी बैंट जागी और कोई नहीं है कोई किसी हो मेरा तो फ्लास्टिक स्वेजन्स या ओंको स्वेजन्स या मेरा तो नहीं है अगर उसका जाम प्राइमरी क्रीट्मेंट रह गया और अध्शें ब्रेस्ट लेके घुम रहे हो बरावर hoe उसका पोई मीनिंग नहीं है बढ़े दो, मैं दो साथ मस्त जी हूंगी, उसके पास जूवा जो अब एक ब्रेस कैस्टार्शन का बूलते तो ऐसे होता है ना, गॉए ब्को ब्रेस आपिस वापिस वाइसे हो तो जो ही सुप रोगुवास मुझे जोरू है मुझे जिन्दे की जो बड़ाब दो साथ मस्त यूँ कि उसके पाद जो रिकंस्ट्रेक्शन करना है आपको कर देंगे बरबर यह जानना important है patients के लिए कि अगर ऐसा कुछ है और अगर आपको ऐसा है कि इसमें कोई cosmetic disfigurement है तो आप इस चीज़ को लेके इसका treatment options plastic surgeon के साथ में या cancer surgeon के साथ में explore कर सकते हैं जिसमें they can reconstruct that breast back for you मैंने मेरे practice में यह surgery देखी हुई है इसलिए मैं सोच रहा था कि यह question हम Dr. Avid को पुचेंगे और यह बहुत उचित आंसर भी आया है आपने इस जीज़ का लेके क्योंकि cancer में primary goal is to survive nicely and if you've survived nicely जैसे कि sir ने बता है starting के 2-3 साल अक्छे निकल गए फिर आप ऐसे कोई thoughts आपके दिमाग में लाकर यह सारी treatment options को explore कर सकते हैं बहुत specific patient होता है जिसको उन primary consumption देजा suppose लोग पीमेन दान मारे है she is very young suppose the patient is very big breasted उसका बहुत disparity दिखने में आता है for them we can give provided she is stage 1, stage 2 पर उसके criteria है जैसे आपने बता है कि यह पूरी dynamics अगर कोई भी patient आप में से है या कोई भी viewer है और यह 3 वीडियो लेखे अगर आप 3 वीडियो का total कर रोगे तो तकरीवन 1 गंदा है यह 1 गंदा अगर आपने सुना है तो आपको यह जरूर idea आ गया होगा कि breast cancer पहली बार common है treatable है and treatable very nicely treatment options बहुत है पर हर patient के लिए option individualize करना पड़ता है simultaneously यह एक ऐसा cancer है जिसमें आपको एक 10 year survival window है so we are talking of almost complete here to a very very good survival इसमें अगर breast को disfigurement बन्दा cosmetic benefit नहीं मिला तो cosmetically reconstruct भी कर सकते हो बड़ी अच्छी तरह से and you can get back to your original shape यह सारी information हमें मिली है यह तीन chat shows के द्वारा Dr. Amit के पास से मैं सारे viewers की तरफ से वापिस तीनों sessions मिला के आपका बहुत बहुत शुक्रियादा करना चाहता हूँ क्योंकि खुद की practice में से time निकाल कर इतना clarity के साथ और वो भी एकदम simple language हम medical therapies की बात करेंगे तो शायद 5 दिन बात करेंगे इस चीज़ पे बड़ इतना simple words में लोगों को समझाने के लिए thank you क्योंकि बहुत patients हैं हमारे country में जो यह videos देखते हैं और फिर खुद के doctors के पास में जाके यह questions पूछते हैं बहुत सारे doctors और बहुत सारे patients के mind में रहता है किसी को पूछ नहीं सकते हैं और I hope कि यह interaction के द्वारा आपके questions answer हुए है thank you so much to all of you for listening to this and we are going to see you with such excellent chat shows frequently throughout this year thank you friends we are available for consulting in Bombay Indore, Ahmedabad and Bangalore Bombay is our primary location all appointment numbers are mentioned in the description if anyone is genuinely interested they may contact the hospitals for the same